दो भिकारी सोहन और मोहन दो भिकारी थे फिदूनों एक बड़े मंदिर के बहार अन्य भिकारियों के साथ खाना और पैसा भीक मांगती थे सोहन लंगड़ा था और मोहन अंधा एक दिन एक अमीर आदमी आकर बोला मित्रों, मैंने अपने घर एक शांदार दावत का इंतजाम किया है आप लोग जरूर कल मेरे घर आ जाना सोहन और मोहन एक दूसरे की मदद के बगैर नहीं जा सकते थे मोहन ने सोहन से कहा दोस्त, अगर तुम मुझे रास्ता बताते जाओगे तो मैं तुम्ही अपनी पीट पर बैठा कर ले चलूँगा और दोनों ने ऐसा ही किया और जाकर दावत का मज़ा उठाया दोनों बहुत खोश हुए